Hello friends, welcome to my YouTube channel healthy life. दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको नारियल तेल के स्वस्थ लाभों के बारे में नहीं, बल्कि इसके इस्तेमाल से होने वाले नुकसान के बारे में बताऊंगी। नारियल तेल स्वस्थ के लिए काफ़ी हेल्दी मानी जाती है। बहुत से लोग नारियल तेल का इस्तेमाल बालों के ग्रोथ के लिए करते हैं। वहीं कुछ लोग ऐसे भी हैं जो स्किन प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए नारियल तेल का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं कि गर्मी के सीज़न में नारियल तेल को चेहरे पर ना लगाएं। अगर आप नारियल तेल को चेहरे पर लगाते हैं तो इससे आपको कुछ नुकसान भी हो सकता है। तो आइए जानते हैं कि नारियल तेल को चेहरे पर लगाने से हमें क्या नुकसान होते हैं। इससे पहले कि मैं आपको इसके नुकसान के बारे में बताऊं, आप इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। तो सबसे पहला है स्किन एलर्जी की शिकायत। चेहरे पर काफ़ी ज़्यादा नारियल तेल लगाने से स्किन को एलर्जी की शिकायत हो सकती है, ख़ास तौर पर तब जब आप कच्चा नारियल तेल लगाते हैं। मैं आपको बता दूं कि जब आप अपने चेहरे पर नारियल तेल लगाएं तो उसे गर्म करके ही लगाएं। दूसरा नुकसान है चेहरे पर बालों का होना। नारियल तेल अगर आप अपने चेहरे पर ज़्यादा लगाते हैं तो आपके चेहरे पर बाल भी बढ़ सकते हैं, क्योंकि नारियल तेल बालों की ग्रोथ के लिए काफ़ी अच्छा है, इसलिए चेहरे पर ज़्यादा नारियल तेल ना लगाएं। तीसरा है पिंपल की समस्या होना। दोस्तों, अगर आप चेहरे पर नारियल तेल काफ़ी मात्रा में लगाते हैं तो आपको पिंपल की भी परेशानी हो सकती है, क्योंकि इसमें आपको चेहरे पर अतिरिक्त ऑयल जमा हो सकता है, जिसके कारण पिंपल की परेशानी बढ़ जाएगी। चार है चेहरा का लाल पड़ना। चेहरे पर कुछ लोगों को नारियल तेल लगाने से रेडनेस की समस्या हो सकती है। आपका चेहरा गर्मी के कारण लाल हो जाता है, इसीलिए आप अपने चेहरे पर गर्मी के दिन में नारियल तेल ना लगाएं। इतना ही नहीं दोस्तों, इसके अलावा अगर आप नारियल तेल का सेवन करते हैं तो इससे आपको दस्त, ऐंठन और गैस्ट्रोलाइजेशन की परेशानी हो सकती है। नारियल तेल में fatty acid, vitamin E, linoleic acid और एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं, जो कि आपकी स्किन के लिए एक सीरम का काम करते हैं। लेकिन इस बात का ध्यान रखिएगा कि नारियल तेल सिर्फ सर्दियों के दिनों में ही सीरम का कार्य करती है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। Thanks for watching this video. आपको ये वीडियो कैसी लगी है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। फिर मिलेंगे ऐसे ही नए वीडियो के साथ।